अलवर नियूस के रिपोर्टर त्रीलोग शर्मा और वीडियो जनलिस्ट रुपेश शर्मा के अनुसार कोतवाली धाना पुलिस ने स्टेशन रोड पर अरावली होटेल में चल रहे वैशवरती के रैकेट का खुलासा किया है होटेल में यहां गेर कानूनी कारे काफी समय से किया जा रहा था पुलिस ने वैशेवरती के रैकेट का परदाफाश करते हुए दो युवती वह होटेल के मैनेजर सहे तीन जनों को ग्रफदार किया है यहां युवतियां पश्चिम बंगाल और दिल्ली की बताई जा रही है पुलिस ने पीटा एक्ट में मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है कोतवाल राजेश शर्मा ने बताया कि मुखबिर की सूचना के जरिये CEO सिटी विकास सागवान को लगातार सूचना मिल रही थी कि कोतवाली धाना चेतर अंतरगत स्टेशन रोड पर अरावली होटेल के अंदर संदेग्द गती विदिया चल रही है इस पर कारवाई करते हुए अरावली होटेल में बोगस ग्राहक भेज कर दबिश दी गई जिस पर पुलिस ने होटेल के मैनेजर बस्वा जिला दौसा निवासी गनेश जोगी वा पश्चिम बंकाल वा दिल्ली निवासी युवतियों को ग्रफतार किया है प्रारंबिक जाच में सामने आया है कि यह दोनों युवति करीब दो-तीन महिने से अलवशहर में किराई पर रह रही थी आसर बताई क्या मामलत है अरावली होटेल में स्री विकार सांगवान आईपियस साब जो सीओ नोर्थ लगे हुए है उनको मुक्वीर खास के जरीए सूचना मिली थी कि रेलवे स्टेशन के पास में जो होटल है अरावली इस्ट के नाम से है इसमें अनेर्थिक रूप से देह वैपार का दंदा हो रहा है जिस पर स्रीमान सीओ साब ने जाना कोट वाली की टीम को तलब किया और महिला खाने से कुछ महिला अलिकारी और करमचारियों को तलब किया और इस सूचना की तस्दीक के लिए थाना कोट वाली के एक कॉंस्टेबल को भोगस क्रहाट बना कर होटल में भेजा और तस्दीक करवाई तो यह सूचना जो है बिल्कुल सत्य पाएगी और सूचना के अदार पर इस होटल के अंदर दभीज दी गई तो देहवयापार में लिफ्ट दो महिला हैं और एक होटल का मैनेजर जो इस देवयापार को चला रहा था कमिशन के बतोर रुपे ले रहा था इन तीन सक्सों को गिरफतार किया गया है और इस पर अभियोग दर् स्री मिनोद कुमार आर्पियस सीव द्वरा किया जा रहा है तो महिलाएं हैं जिनमें एक वेस्ट गंगॉल की हैं और एक बेली तो यह कैसे था बुलाते थे मलब क्या इनका पूरा यह ओन कॉल महिलाएं आती थी और कौन व्यक्ति इन वो बलाता था कब-कब आती थी कि किस जरीए से आती थी क्या साथन में काम में लेती थी क्या इनका तरीका था इस सम्मंद में इन्वेस्टिकेशन जा रही है